Hello everyone, welcome to Cinema Unwind. If you're new, please subscribe the channel and hit the bell icon for more updates. आज हम बात करेंगे 2018 में रिलीज हुई एक स्पेनिश मिस्ट्री ड्रामा mirage की, जिसे डायरेक्ट किया है ओरियो पोलो ने, जो अपनी क्राइम थ्रिलर मूवीज के लिए फेमस हैं। इसकी आईएमडीबी रेटिंग है 7.4 बाई 10 और इसे पसंद किया है 85 परसेंट गूगल यूजर्स ने। एक और ख़ास बात, ये मूवी अलग अलग टाइम डायमेंशंस को कनेक्ट करती है, इसलिए आप इसे बड़े ही ध्यान से सुनें। तो चलिए कहानी को जानते और समझते हैं। शुरुआत होती है 1919 के एक भयंकर तूफान से, जो अगले 72 आवर्स तक रहने वाला था। अगले सीन में नीको नाम का बच्चा गिटार बजाते हुए अपनी रिकॉर्डिंग करता दिखाई देता है, पर सामने के घर से काफ़ी तेज़ आवाज़ें आनी शुरू हो जाती हैं और वो रिकॉर्डिंग रोककर उस घर में जाता है। वो पाता है कि घर के ओनर एंजल प्रेटो की वाइफ मिस वेस की डेड बॉडी फर्श पर पड़ी है। इतने में प्रेटो हाथ में एक चाकू लिए वहां आ जाता है। नीको डरकर भागता है, पर रोड क्रॉस करते वक्त उसका एक्सीडेंट हो जाता है और वो मर जाता है। अब इस बात को 25 साल बीत गए हैं और एक कपल अपनी छोटी बेटी के साथ उसी घर में रहने आया है जहां सालों पहले नीको रहता था। फैमिली में है डेविड, उसकी वाइफ वीरा रॉय और उनकी छोटी बच्ची ग्लोरिया। नेक्स्ट सीन में दो नए कैरेक्टर आयटर और उसकी माँ क्लारा की एंट्री होती है। आयटर दरअसल बचपन में नीको का दोस्त हुआ करता था और अब वीरा का नेवर था, इसीलिए उसने उसे डिनर पे बुलाया। अब 2014 में वैसा ही तूफान आता है जैसा 25 साल पहले 1919 में आया था। इसी बीच वीरा को स्टोर रूम में नीको का वीडियो रिकॉर्डर और टीवी मिलता है। वीरा और डेविड वीडियो ऑन करते हैं और नीको की रिकॉर्डिंग देखते हैं। इसी बीच टीवी खुद ही चलनी शुरू हो जाती है और वे ये देखकर हैरान रह जाते हैं कि टीवी पे 1919 की न्यूज़ चल रही थी। दूसरी रात एटर और क्लारा डिनर पे नीको की डेथ के बारे में बताते हैं कि वो ये वो सब कैसे हुआ। वो ये भी बताते हैं कि सालों पहले भी ठीक ऐसा ही तूफान आया था जिससे स्कूल की बिजली चली गई थी और उनका स्कूल अगले एक सप्ताह तक बंद रहा। एंजल प्रेटो, जिसने अपनी वाइफ की कत्ल की थी, को जेल हो गई और उसके तीन महीने के बाद उसने खुदकुशी कर ली। पर मरने के पहले उसने ये बताया कि अगर वो पकड़ा नहीं जाता तो वो अपनी वाइफ की डेड बॉडी अपने बेसमेंट में छुपा देता। डिनर ख़त्म होती है और वीरा को डेविड के पॉकेट से एक मैच बॉक्स मिलता है। वो उससे पूछती है कि क्या तुमने फिर से सिगरेट पी, जिस पे वो उस मैच बॉक्स को विंडो के बाहर फेंक देता है और प्रॉमिस करता है कि ऐसा अब कभी नहीं होगा।
दोनों सोने चले जाते हैं, पर आधी रात में वीरा की नींद खुलती है और वो पाती है कि टीवी अभी भी ऑन है। वो टीवी बंद करने दूसरे रूम में जाती है कि तभी ज़ोर से बिजली के कड़कने की आवाज़ें आती हैं और टीवी का कनेक्शन 25 साल पहले नीको से जुड़ जाता है। दूसरी ओर नीको वही वीडियो रिकॉर्ड करता दिखा, दिखता है। वीडियो रिकॉर्डर ऑन करने पे वह पाती है कि अब नीको भी उसे देख पा रहा था। उसे ये बातें थोड़ी थोड़ी समझ आने लगी थी और वो नीको से कहती है कि वो अपने नेबर की आवाज़ सुनकर उसके घर में ना जाए, वरना उसकी जान चली जाएगी। वो उसे यकीन दिलाने के लिए उसकी डेड बॉडी की पिक्चर दिखाती है और स्कूल में बिजली गिरने की वजह से छुट्टियों की बात भी बताती है, जिससे नीको को लगता है कि ये एक प्रैंक है और वो वहाँ से डरकर भाग जाता है। अगला सीन और भी ज़्यादा शॉकिंग है। हम देखते हैं कि वीरा की नींद एक हॉस्पिटल में खुलती है और लोग उसे डॉक्टर कहकर पुकार रहे होते हैं। इस जन्म में वो एक सर्टिफाइड सर्जन थी। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं लाइफ की डिफरेंट डायमेंशंस की, जैसा कि आपने स्पाइडरमैन में देखा था। इस डायमेंशन में वीरा एक सर्जन है, पर ये बातें उसे नहीं पता। वो ग्लोरिया को ढूँढने उसके हॉस्पिटल जाती है, पर वहाँ उसे कोई नहीं पहचानता। वो डेविड के ऑफ़िस भी जाती है, पर वो भी उसे पहचानने से इनकार कर देता है। दरअसल इस डायमेंशन में वीरा की शादी हुई ही नहीं। वो अभी भी अनमैरिड है और उसके कोई बच्चे नहीं हैं। इधर 1919 में ठीक वैसा ही होता है जैसे वेरा ने नीको को बताया था। तूफ़ान की वजह से स्कूल अगले सात दिनों तक बंद रहता है और प्रेटो के घर से ठीक वैसी ही आवाज़ें सुनाई देती हैं। अब नीको को वेरा की बातों पे यकीन हो चला था, जिससे उसकी जान बच गई। इधर दूसरे डायमेंशन में वेरा इंस्पेक्टर केरा के पास जाती है और उसे सारी बातें बताती है। वो उसकी बातों पे बिलीव नहीं करता और इन्वेस्टिगेशन के बाद उसे बताता है कि डेविड की शादी किसी और से हुई है और जिस घर में अपनी फैमिली के साथ रहने की वो बातें कर रही है, वो उसका घर है ही नहीं। और जिस लाइफ की उसने चर्चा की है, वो कभी एग्जिस्ट ही नहीं किया, क्योंकि असल में वो एक अनमैरिड सर्जन है। वेरा काफ़ी घबरा जाती है। वो हॉस्पिटल जाती है जहाँ उसे पता चलता है कि वो उस हॉस्पिटल की बेस्ट न्यूरोसर्जन है और डेविड उसका एक पेशेंट हुआ करता था और शायद यही वजह थी कि उसे उसका अब भी ख्याल था। उधर नीको छुप कर अपने नेबर के घर के अंदर दाखिल हो जाता है और उसे दिखता है बाथ टब में मिस वेस की डेड बॉडी। उसे एक पासपोर्ट भी दिखता है जिसपे उसके फ्रेंड आइटर की माँ क्लारा की पिक लगी थी, बट नाम कुछ और था। इतने में उसे किसी के कदमों के निशान सुनाई देते हैं और वो बेड के नीचे छुप जाता है। वहाँ उसे एक घड़ी दिखाई देती है, इस पे सीएम लिखा होता है।
वो एंजल प्रेटो की अपनी वाइफ की डेड बॉडी के छोटे छोटे टुकड़े टुकड़े करते देखता है। इधर दूसरे डायमेंशन में वीरा अपने घर जाती है, पर सभी कुछ काफ़ी बदला बदला सा दिखाई पड़ता है। दरअसल ये घर डेविड और उसकी करंट वाइफ का है और वीरा को देखकर वे पुलिस को इन्फॉर्म कर देते हैं। वीरा छुप जाती है, पर इसके बाद जो बातें उसे पता चलती हैं, वो और भी हैरान कर देने वाली थी। इस डायमेंशन में क्लारा और मिस्टर प्रेटो मैरिड होते हैं और आइटर उनका बायोलॉजिकल सन है। इससे एक बात साफ़ हो जाती है कि पिछले डायमेंशन में मिस्टर प्रेटो ने अपनी वाइफ मिस वेस को मारने का, मारने की कोशिश क्लारा की वजह से की थी। ये सारी बात वो आइटर की, आइटर को बताती है, पर उसकी बातों पे वो यकीन करने के बजाय वो गुस्से में वहाँ से चला जाता है। वीरा को तब ये, तब एक किताब के बारे में पता चलता है, जिसका नाम है mirage. इसमें इसमें अथर ने बताया है कि कैसे एक बच्चे की जान फ्यूचर से आई एक लेडी की वजह से बच जाती है। वो उस राइटर से मिलती है तो पता चलता है कि नीको की माँ ने ये सारी बातें राइटर को बताई और उसने ये किताब लिखने का फैसला किया। वीरा उससे पूछती है कि वो ये सारी चीज़ें कैसे ठीक करे। उसे लगता है कि ये सब उस बच्चे को बचाने की वजह से हो रहा है, पर उसे अपनी बच्ची ग्लोरिया की बहुत याद आ रही थी। तब राइटर उससे बताती है कि ये सब वो नीको के डायमेंशन से कनेक्ट होकर ही ठीक कर सकती है और ये कनेक्शन उसी टीवी और कैमरे से उसी तूफानी माहौल में पॉसिबल है। वीरा के पास अब 19 घंटे हैं। उन 19 घंटों के बाद ये तूफ़ान फिर से ख़त्म हो जाएगा। वीरा इंस्पेक्टर लेरा को डेविड के घर से वो टीवी और कैमरा लाने के लिए कन्विंस करने की कोशिश करती है, पर बिना सॉलिड एविडेंस के ये पॉसिबल नहीं था। तब वीरा को याद आता है कि मिस्टर प्रेटो ने अपनी वाइफ की डेड बॉडी उसी बेसमेंट में बेसमेंट में छुपाई थी, क्योंकि वीरा की वजह से अब सब कुछ उल्टा हो, हो गया था और मिस्टर प्रीटो जेल नहीं गए थे। वीरा इंस्पेक्टर के साथ वहाँ जाती है जहाँ उसे मिस वेस की डेड बॉडी मिलती है। इसके बाद इंस्पेक्टर लेरा वीरा को एक लोकेशन बताते हैं जहाँ वीरा डेविड को किसी और लड़की के साथ देखती है। वो वहाँ वही मैच स्टिक देखती है जो उसने कहानी की ओपनिंग सीन में सीन में अपनी उसकी पॉकेट से निकाला था। इसका एक मतलब ये भी था कि डेविड वीरा को चीट कर रहा था। पर इस डायमेंशन में डेविड की वाइफ कोई और थी, इसलिए वीरा ने उसे वीरा उसे ब्लैकमेल करती है और उसके कॉन्फिडेंशियल बैंक डेटा से नीको का एड्रेस निकलवाती है।
अब एंजल प्रेटो को जेल हो जाती है और इन्वेस्टिगेशन से पता चलता है कि प्रेटो और क्लारा का अफेयर चलता था और इसकी खबर मिस वेस को हो गई थी, जिसकी वजह से उसने क्लारा को मारने की कोशिश की, बट नोक झोंक में वो खुद ही मारी गई। इसके बाद मिस्टर प्रेटो क्लारा का किसी और के नाम पे जाली पासपोर्ट बनवाते हैं और ये प्रूफ करने की कोशिश करते हैं कि उनकी वाइफ मिस वेस किसी और के साथ जर्मनी भाग गई थी, ताकि वो खुद को निर्दोष साबित कर सके। क्लारा के हाथ में बंदी वो घड़ी भी मिली जिसकी वही जिस पे वही सीएम के निशान बने थे। अब सारी बातें साफ हो गई थीं। इसके बाद हमें नीको के बचपन की झलकियां दिखाई देती हैं कि कैसे उसने पुलिस के पास जाकर सारी बातें बताई, अपनी माँ को भी बताया, पर किसी ने उसकी बातों पे विश्वास नहीं किया। इनफैक्ट उसे मेंटली सिक समझकर हॉस्पिटल में डाल दिया गया। नीको को अब समझ आ गया था कि उसे वेरा का वेट करना है, उसे वेट करना है उस तूफान का जो फिर से उसे दूसरे डायमेंशन से जोड़ेगा। मीनवाइल उसने वेरा की तस्वीरें बनानी शुरू की और उसका इंतजार करना शुरू किया। साल बीतते हैं और नीको बड़ा हो जाता है। वो उस तस्वीर को लेकर एक रेलवे स्टेशन पर बैठा दिखता है और तब हमें पता चलता है कि इस डायमेंशन में नीको की इंस्पेक्टर नीको ही इंस्पेक्टर लायरा है और वही वीरा का असली पति है, डेविड नहीं। इधर पिछले डायमेंशन में वीरा डेविड के दिए एड्रेस पे पहुंचती है तो वहां उसे नीको की मां मिलती है। उसे अपने और इंस्पेक्टर लायरा के काफ़ी फोटोज भी मिलते हैं। वो कंफ्यूज्ड हो जाती है। तब लायरा सामने आता है और उसे बताता है कि दरअसल वही उसका असली पति है, पर इस बार की तूफान की वजह से वो सब कुछ भूल गई है और पिछले डायमेंशन में जीने लगी है। वीरा को अब अपने और लायरा के रिश्ते की बातें याद आने लगती हैं, पर उसे अब भी अपनी बेटी ग्लोरिया से मिलना था। वो लायरा से टीवी और कैमरे के बारे में पूछती है तो वो कहता है उसे डर था कि कहीं वो फिर से उसे खो ना दे और इसीलिए उसने वो टीवी और कैमरा तोड़ दिया। इस पर वीरा उससे कहती है कि वो अब भी उसे बचा सकता है और खिड़की से कूदकर अपनी जान दे देती है। तब लायरा छुपाई हुई टीवी निकालता है और 1919 के नीको यानी खुद से ही बातें शुरू करता है। इधर वेरा एक नए डायमेंशन में चली जाती है जहां सब कुछ पहले जैसा ही था। डेविड उसका हस्बैंड था और ग्लोरिया उसकी बेटी, पर यहाँ प्रेटो जिंदा था और क्लारा के साथ था। इनफैक्ट दोनों शादीशुदा थे। वेरा को खिड़की के नीचे वही मैच बॉक्स गिरा मिलता है, जिसका मतलब है डेविड अब भी उसे चीट कर रहा था। पर वेरा को पता है कि आगे उसे क्या करना है। वो मिस्टर प्रेटो के बेसमेंट से मिस वेस की डेड बॉडी निकालती है और पुलिस को इन्फॉर्म कर देती है। केस इन्वेस्टिगेशन के लिए जो पुलिस ऑफिसर वहां पहुंचता है वो कोई और नहीं बल्कि इंस्पेक्टर लायरा ही होता है।
उसे देखकर वीरा मुस्कुराती है और इसी के साथ ये कहानी ख़त्म हो जाती है। उम्मीद है यह कहानी आपको पसंद आई होगी। ऐसी और भी कहानियों को जानने और समझने के लिए सब्सक्राइब करें cinema unwind और अपने सजेशंस हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएँ। शुक्रिया।